तो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि प्रेगनेंसी में गैल ब्लेजर की दिकत से आपको हो सकता है गर्पात जी हां मिस्केरिज की समस्या प्रेगनेंसी के टाइम गर्ल ब्लेजर से आपको हो सकती है तो चलिए देखते हमारे इस वीडियो में कि कैसे gallbladder आपकी pregnancy से related है महिलाओं में gallbladder एक ऐसी समस्या है जो pregnancy की समय या pregnancy के बाद होना बहुत सा मानने मानी जाती है और इतर pregnant महिलाओं को इस समस्या से जूजना ही पड़ता है gallbladder liver के नीचे का एक छोटा सा और्गन है जो आपके liver से बनने वाले bile को store करता है इतना ही नहीं आपके body में बनने वाले fat को भी बचाने में मदद करता है pregnancy की दुरान होने वाले hormonal change की वज़ा से मैलाओं में ये समस्या होती है वैसे तो इस बिमारी में जर्दी कोई लक्षन नजर नहीं आता है लेकिन मैलाओं को पीट में बहुत ज़्यादा दर्द या infection हो सकता है जिन मैलाओं को pregnancy के समय गौल ब्लैजर की समस्या होती है उन्हें अपने lifestyle में कई तरह के बदलाव करने की जरूरत होती है आप अपनी diet में कई तरह के बदलाव करें और रोजाना exercise करके खुद को healthy रखने की कोशिश करें लेकिन अगर आपकी समस्या कम ना हो तो आप अपने किसी निची डॉक्टर से सला जरूर लें यह में दुरूप से दवाईयों का सेवन करें ताकि समस्या होने से रोकी जा सके आईये जानते हैं कि प्रेगनेंसी में गॉल ब्लैजर के क्या कारण हो सकते हैं प्रेगनेंसी की दुरान गॉल ब्लैजर की समस्या होने के पीछे कई कारण हो सकते हैं जिन में से ये कारण भी इसमें शामिल है 1. प्रिग्निंसी की दुरान एस्ट्रोजन का स्तर बढ़ने के कारण गॉल ब्लेजर की बिमारी हो सकती है 2. गॉल ब्लेजर का पाचकरस को पूरी तरह से खाली नहीं कर पाना 3. प्रिग्निंसी की दुरान जादा मुटापा बढ़ना 4. अगर आप डाइबिजीस के पेशेंट है तो आपके लिए गॉल ब्लेजर होने की संभावना जादा है 5. पित में किसी भी तरह का संक्रमन होने के कारण 6. कम कैलरी की डाइच लेने से घटने वाले वजन के कारण 6. अब जानते हैं कि प्रेग्निंसी की दुरान गॉल ब्लेजर से होने वाली मुश्किले क्या क्या आती है प्रेग्निंसी की दुरान गॉल ब्लेजर की समस्या होने से अकस्मिक गरबात का खत्रा बढ़ जाता है मां और बच्चे दोनों की जान का खत्रा बर्ज सकता है पिताशे की ठैली में कैंसर होना इस दुरान आपके भूर में कई तरह की आसमन्यात्याएं भी हो सकती है समय से पहले ही हो सकती है आपके बच्चे की जिलेवरी अब जानते हैं कि गरब वबस्ता के दुरान खत्रे को कम करने के लिए जरूरी है कि आप अपनी डाइट में healthy foods को शामिल करें इतना ही नहीं रोज exercise करना भी आपके लिए जरूरी है ताकि आप healthy रह सके और अपने weight को balance कर सके प्रेगनिसी की दुरान ऐसे खादे बदात को अपने डाइट में शामिल करें जो fiber से भरपूर फैट वाली चीजों का सेवन करने से आपको बचना चाहिए इस समय unhealthy food खाने से बचें तो दूस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि गॉल प्लेटर की बिमारी से कैसे आपको प्रेगनिसी में miscarriage की problem हो सकती है तो आप क्या-क्या symptoms और कुछ अपाय कर सकती हैं जिससे आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाए ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल भवय हेल्थकेर को आज ही सब्सक्राइब करें तिल देन बी हल्दी, बी हैपी, और बी फिट